राम राम, मैं pandit s k mishra. चोर ने आपका सामान चुरा लिया। अब माताओं, बहनों, भाइयों का फोन आता है, सर जरा चोर के बारे में बताइए, चोर कौन है, कैसा है। आज मैं इस वीडियो के माध्यम से बहुत ही सरलतम तरीकों से मैं समझाने का प्रयास करूंगा, जिससे आप स्वयं चोर के बारे में पता लगा सकते हैं। पहला काम कि जो लोग ज्योतिष को बिल्कुल नहीं जानते हैं वह भी पता लगा सकते हैं। उन्हें क्या करना है, अपने मोबाइल ऐप्स पर कोई भी ऐप्स डाउनलोड कर लीजिए जो प्रश्न कुंडली से जुड़ी हो। आप चाहें तो क्विक ज्योतिष Q U I C K J Y O T I S H Play Store पर मौजूद है, उसको आप डाउनलोड करें और सप्तम भाव पर चलें। सप्तम भाव क्या होता है, कहाँ होता है, मैं आपको अपने व्हाइट बोर्ड पर दिखाऊंगा। हमें ध्यान रखना है सप्तम भाव और सप्तमेश पर। सप्तम भाव में कौन सा ग्रह बैठा है और सप्तमेश कौन सा है, यह देख करके आप चोरों के बारे में या किसी एक चोर के बारे में शत प्रतिशत आकलन, कैलकुलेशन स्वयं कर सकते हैं। मैं आप लोग को व्हाइट बोर्ड पर लेके चलता हूं। हमें चोर के बारे में पता लगाना है तो हमारा फोकस सप्तम भाव पर होता है। सप्तम भाव कैसे होता है, हम लग्न को वन मानते हैं, one two three four five six seven, ये सप्तम भाव होता है। लग्न के बिल्कुल ठीक नीचे सामने सप्तम भाव होता है। यहाँ पर जो ग्रह बैठा है, यहाँ का जो स्वामी है, हम उसके आधार पर यह बताने का प्रयास करेंगे कि चोर के विषय में आप कैसे शत प्रतिशत जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। अगर यहाँ पर सूर्य ग्रह बैठा हो या यहाँ पर जो अंक हो उसका स्वामी सूर्य हो, सूर्य का हम देखते हैं कि सिंह का स्वामी सूर्य होता है। अगर यहाँ फाइव हो या सूर्य बैठा हो तो अपने घर का बड़ा बुजुर्ग या सम्मानित व्यक्ति चोर होता है। अगर यहाँ पर चंद्रमा हो बैठा हो या यहाँ फोर अंक लिखा हो तो इसका मतलब यह होता है कि जो चोर होगा वह स्त्री होगी, एक सुंदर स्त्री होगी जिसके मुख पर चेचक या तिल या मस्से का निशान होगा। अगर यहाँ पर मंगल ग्रह बैठा हो या वन लिखा हो या एट लिखा हो, इसका मतलब यह होता है भाई, मित्र या अन्य साहसी एवं परिचित व्यक्ति चोर होता है। वह शरीर से हष्ट-पुष्ट और स्वभाव से रौबीला होता है।
अगर सप्तम भाव में बुध ग्रह बैठा हो या यहाँ पर अंक थ्री हो या सिक्स हो तो पुत्र, पुत्री, छोटा भाई या अन्य बालक चोर होता है। वह स्वभाव से चपल और विनोदी होता है। अगर सप्तम भाव में गुरु ग्रह बैठा हो, बृहस्पति ग्रह बैठा हो या यहाँ पर नाइन अंक लिखा हो या ट्वेल्व अंक लिखा हो, नौ या बारह, धनु या मीन हो, तो पुरोहित, अफसर, शिक्षक या अन्य कोई प्रतिष्ठित व्यक्ति चोर होता है और वह किसी के माध्यम से चोरी करवाता है। अगर सप्तम भाव में शुक्र ग्रह बैठा हो या यहाँ पर अंक दो या सात अंक लिखा हो, अर्थात वृष और तुला, अर्थात वृष या तुला हो, तो पढ़ा लिखा, फैशनेबल और आकर्षक युवक या नवयुवती चोर होते हैं। अगर सप्तम भाव में शनि ग्रह बैठा हो या यहाँ पर अंक दस या ग्यारह, टेन या इलेवन हो, अर्थात मकर या कुंभ राशि हो, तो नीच जाति या नौकर या सेवक चोर होता है। उसका रंग काला, कद लंबा और शरीर दुबला होता है। अगर राहु सप्तम स्थान में स्थित हो, यहाँ पर राहु हो, सप्तम स्थान में हो, तो वह नगर के बाहर रहने वाला नीच जाति का और दाढ़ी मूछ या केशधार होता है। राहु के लिए किसी किसी शास्त्र में मलेच्छ अर्थात मुसलमान को भी माना गया है। कहीं कहीं पर मात्र दाढ़ी वाला माना गया है, अर्थात ऐसा व्यक्ति जिसके पास दाढ़ी हो और मुसलमान हो वह चोर होता है। अगर सप्तम भाव में केतु बैठा है तो चोर कुख्यात होता है। वह अपने सहयोगियों के साथ योजनाबद्ध तरीके से चोरी करता है तथा चालाक होने के कारण आसानी से पकड़ा नहीं जाता। मैंने यहाँ भली भांति समझाने का प्रयास किया है, आपको समझ में आया होगा। फिर भी अगर आपके जीवन में कोई समस्या है जिससे पीड़ित हैं, परेशान है, चाहे समस्या कोई भी हो, आप विवाहित हैं, आपके दाम्पत्य जीवन में कोई समस्या आ रही है, या आप अविवाहित हैं, विवाह नहीं हो रहा है, या विवाह होते होते प्रायः कट जाता है, या किसी प्रकार की कोई बाधा आ रही हो, या मन चाहे शादी करना चाहते हैं, उसमें समस्या आ रही है, प्रेम विवाह करना चाहते हैं, तो आप संपर्क कर सकते हैं। अपना तुरंत का खींचा फोटो, डेट ऑफ बर्थ का डिटेल, हस्तरेखा का फोटो हमारे व्हाट्सएप पे मैसेज करेंगे आप, तो मैं आप लोग की Energy को रीड करके, हस्तरेखा को रीड करके, कुंडली को रीड करके आप लोग का उचित मार्गदर्शन करूंगा। और आवश्यकता पड़ी तो यंत्रों के माध्यम से, तंत्रों के माध्यम से, मंत्रों के माध्यम से, वो अन्य भारतीय विद्याओं के माध्यम से आप लोग का उचित समाधान भी करूंगा। हमारी भारतीय विद्याओं में, भारतीय साधनाओं में इतनी क्षमता है, इतनी दिव्यता है, इतनी भव्यता है कि वह विश्व की समस्त समस्याओं का समाधान पल भर में, क्षण भर में कर सकती है। और आप सभी हमारे माध्यम से अपने घर बैठे अपने सभी प्रकार की आर्थिक समस्या, मानसिक समस्या और शारीरिक समस्याओं का समाधान प्राप्त कर सकते हैं। धन्यवाद। राम राम।